नमस्कार मैं आनन जैन हेड़ ओप डिपार्टमेंट इलेक्टिकल एंजिनियरिंग आप सभी का गौवर्मेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज हन्मानगड के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ हमारे विशे एलेक्टिकल एस्टिमेशन और कोस्टिंग में आज पॉल माउंटेड सबस्टेशन के एस्टिमेशन को समझते हैं और जानते हैं एक डबल पॉल के एच स्टर्चर पे हंडिड की विये का टांसफॉर्मर जब एक पॉल माउंटेड सबस्टेशन के तोर पे काम क तो क्या-क्या मिटीरियल किन स्पैसिफेकेशन और क्वांटिटीज के साथ लगते हैं शुरू करते हैं पोल माउंटेड सबस्टेशन का एस्टीमिशन चित्र में दिखाए गए आठ या नो मीटर के दो पोल पे माइल स्टील की सी चैनल के फैब्रीकेशन से जो एच फोर्मे के बाद ट्रांस्फोर्मर की हाई टेंशन बुशिंग्स पे देने पर एक स्टेप डाउन एक्षेंच से एक फोर वायर फोर हंडेड वोल्ट का एल्टी डिस्टिबूशन वोल्टेज के द्वारा एल्टी पैनल्स पर ले आया जाता है इस तरह के पोल माउंटेड सबस्ट से एच्टी और एल्टी के बीच में एक तरह का फोर्स और कंटोल के लिए आईसोलेशन बनाया जा सकता है और इस तरह के पोल माउंटेड सबस्टेशन इलेक्टिक डिस्टिबूशन में प्रोटेक्शन और मॉनिटरिंग का काम करते हैं सिंगल या डबल पोल पे बनाये ग 16 KVA या 25 KVA के उन्हें सिंगल पोल स्ट्रक्चर पे माउंट करके एसोशियेट प्रोटेक्शन और कंटोल का स्विच गेर इस्तेमाल किया जा सकता है वहीं मीडियम साइज के 3600 या 125 KVA के ट्रांसपोर्मर को हम डबल पोल के स्ट्रक्चर पे एच सेक्शन बनाकर माउंट कर स सकते हैं उससे बड़े जो 160, 200, 250 या 315 KVA रेटिंग के ट्रांसपोर्मर हैं उन्हें हम 4 पोल स्ट्रक्चर पे इस्तेमाल करते हैं वहीं 500 KVA और बड़े साइज के ट्रांसपोर्मर को प्लेंथ या फांडेशन के साथ इस्तेमाल किया जाता है आज हम एक डबल पोल स्ट्रक् पोल मौंटेड सबस्टेशन बनेगा उसमें सभी मिटीरियल कंपोनेंट्स के स्पैसिफिकेशन के डिस्क्रिप्शन और क्वांटिटी के एस्टिमिशन को समझेंगे एक पोल मौंटेड सबस्टेशन में जो 11 KV की हमारी incoming line है उसे एक end terminal पे जहां पोल मौंटेड सबस्टे और line के सिरीज में एक triple pole manual operated air brake type gang switch लगाया होगा जो HT supply को सबस्टेशन से isolate करने का काम और control का काम करेगा short circuit और overload protection के लिए एक home gap type fuse का इस्तेमाल line में series में करेंगे और वहां से HT supply transformer की high tension bushings पे चली जाएगी जहां एक three phase delta connect winding magnetic coupling से एक दूसरी three phase star connect winding में three phase four wire LTE supply पैदा कर देगी जिसे एक LTE panel में CT के साथ लगेवे energy meter और switch और fuse unit और modular के circuit breaker के protection और control से LTE distribution बना लिया जाएगा दो pole की structure में mild steel की C channel के मदद से हम एक edge configuration बना लेते हैं और इस edge structure पे ground से 8 feet की clearance के साथ 2440 mm की height पे हम transformer की mounting करते हैं transformer, htk control protection, ltk control protection और distribution का ये जो सारा setup है वो जमीन पे 2 meter by 3 meter का space occupy करेगा हम इस सारे इलाके में fencing और door locking से unauthorized persons की entry को रोक सकते हैं safety precaution के लिए हम danger board और anti climbing devices भी arrange कर सकते हैं pole mounted substation का structure बनाने के लिए हम दो reinforce cement concrete या pre-stress cement concrete की 9 meter height के दो pole support का इस्तेमाल करेंगे हम steel, rail joist या tubular poles का भी इस्तेमाल कर सकते थे इन pole support की grouting के लिए 8 feet की center to center distance के साथ pole की cool height 9 meter की 1 sixth part 1.5 meter होगी हम ground में 2 foot by 2 foot के cross section में 1.5 meter गहरा गड़ा बनाएंगे ground pit बनाएंगे और नीचे एक reinforce cement concrete की base foundation 100 mm की बना कर pole को erect करके pole के 4 तरफ 1-2-4 ratio में cement concreting कर देंगे सबसे important component transformer की mounting के लिए pole के उपर हम 100 mm by 50 mm size की C channel लगबग 1 meter लंबी दोनों pole पे यहां लगा देंगे और इन C channel के उपर cross में 2.8 meter length पे 2 C channel उसी 100 mm by 50 mm, 8 mm thickness की channel से हम एक edge sections बना लेंगे और इस edge section पे हम transformer की foundation footings की जो legs है उन्हें place कर सकते हैं transformer के tank में लगेवे foot sections में जो holes बने हैं उनकी matching C channel पे बनेवे hole से करके इन्हें fastner से fix कर सकते हैं additional bracing support के लिए हम दोनों pole पे 35 mm by 35 mm, 5 mm thickness के 2 angle 1800 mm length के दोनों pole पे लगाएंगे और उनके उपर 2800 mm की यही 35 by 35 की angle section 5 mm मोटाई की 2800 mm length की से transformer की हम bracing कर देंगे जो lightning arrester है उसे एक 75 mm by 40 mm के C channel पे जो 2800 mm length का है उस पर mount करेंगे और इस mounting के लिए pole से conductor की clearance maintain करने के लिए एक angle iron की support यहाँ pole पे हम perpendicular erect करेंगे और ये angle iron 6 mm थिकनेस का 50 mm by 50 mm size का लगबग 1 मीटर लंबा होगा और इसके उपर C channel पे हम 3 lightning arrester को fix कर देंगे जो air brake gang operated switch है इसकी mounting pole structure के उपर हम दो 8 mm मोटाई की 75 by 40 mm dimension की C channel जो 2800 mm लंबी है उन दो channel पे यहाँ दिखाई वी है हम air brake gang operated switch का इस्तेमाल करेंगे जो horn gap type fuse की positioning है उसको भी 2 C channel वही 75 mm by 40 mm dimensions और 2.8 meter length की ये जो 2 C channel है जिने हम दोनों pole पे ये जो across 1.8 meter की 2 angles लगे वी हैं 50 by 50 mm size की 6 mm मोटाई की उन पर यहाँ दिखाई वी है C channel को place करके उस पे horn gap fuse assembly को place करेंगे क्योंकि fuse assembly pole से काफी आगे extended है तो इस angle को bracing support देने के लिए दो छोटी size के angles एक 800 mm length का 35 by 35 into 5 mm thickness का दोनों pole पे दोनों तरफ ये यहाँ दिखाई वे हैं और इनके साथ ये जो cross bracing है वो इसी 5 mm thickness और 35 by 35 के angle में 1.8 मीटर की हम दोनों pole sections पे करके इस structure को bracing support दे देंगे एक pole mounted substation के लिए transformer और दूसरे control और protection component को किस तरह से edge structure पे support दिये जाते हैं उसे तेजी से दोहरा लेते हैं दोनों pole की foundation के लिए cement concrete की base plate के उपर pole की 16th part 1.5 मीटर को underground करके 124 ratio के साथ cement concreting कर दी जाएगी ground से 8 foot height पे 200 mm by 50 mm dimension की जो C channel है लगबग 1 मीटर लंबी जैसा की यहां front television और side view में हम देख रहे हैं और PD highlight में दिखा रहे हैं उने दोनों pole पे लगाके इनके उपर दो उसी dimension की 100 mm by 50 mm की C channel को 2.8 मीटर लेंथ पे दोनों तरफ लगाके edge structure बनाया जाएगा और इस edge structure पे ट्रांसपोर्टमर की placing करेंगे और 35 by 35 के L section जिसकी की मुटाई 5 mm है उसकी चारों तरफ से bracing angle iron से कर सकते हैं जिसमें side की जो angles हैं वो एक एक मीटर लंबी हो सकती हैं जिनके उपर across angles 2.8 मीटर की हम suitable nut bolt arrangement से clamp कर देंगे lightning arrester के लिए एक angle iron support के उपर C clamp को लगाके तीनों phase के तीन lightning arrester को जैसा की front elevation या side view में हम देख रहे हैं place कर देंगे C channel की dimension अब 6 mm मुटाई और 75 x 40 mm dimensions हैं इसी तरह की दो clamps का इस्तेमाल हम air brake switch के लिए उपर करेंगे और switch को switch के base पे लगीवी C channel के support के लिए दोनों pole पे दो angle iron supports लगबग 800 mm length के हम लगा देंगे home gap fuse की assembly के लिए दो C channel support पूरी length 2.8 meter पे हम लगाएंगे और इने एक angle support पे जो लगबग 1.8 meter length रखता है extend करके आगे की तरफ लगाएंगे ताकि pole और HD lines के बीच में required clearance हमें प्राप्त हो जाए और jumpers की positioning असान हो जाए इस angle support को bracing करने के लिए दो छोटी dimensions के angle 1800 mm length और 1800 mm length को हमने support structure पे दोनों pole पे दो दो इस्तेमाल किये इस तरह से ये सारा material estimation complete specification और description के साथ quantity में हम बना सकते हैं एच पूल structure और सारे दूसरे support positions के बाद अब जानते हैं pole mounted sub station पे active component और दूसरे auxiliary control और protection के components क्या इस्तेमाल किये जा रहे हैं हमें एक distribution transformer install करना है जो 100 kVA का यहां C channel के sections के उपर ground से 8 height पे place किया जाएगा incoming three phase line इस terminal station पे तीन disc insulator पे end करेगी तो हमें तीन disc type strain insulator 11 kv capacity के लगाने होंगे control और isolation के लिए हम air brake gang operated switch का इस्तेमाल करेंगे यह horizontal या vertical किसी भी configuration का हो सकता है हम यहां एक horizontal type triple pole manual operated gang switch का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसे हम इस operating road की मदद से यहां लगाए हैंडल से operate करेंगे तो यह पूरा arrangement एक set हमें तीनों phase के लिए चाहिएगा over current और short circuit protection के लिए हम यहां typical horn gap shape के तीन अलग अलग phase में series में fuse units लगाएंगे उसका एक पूरा set foundation support के साथ हम यहां C channels पे जिने हमने angle iron के bracing से थोड़ा extend करके आगे गर के लगाया हुआ है जैसा हमने side view के diagram में भी देखा था एक set चाहिएगा हमें fuse unit का यहां उपर हमें तीनों line में lightning और over voltage protections के लिए lightning arrester हर phase में एक तीन चाहिएंगे lt के metering control और protection के लिए हम एक lt distribution box इस्तेमाल करेंगे जिसमें अंदर ही current transformer CT के साथ energy meter होगा जो multifunctional values रीड करेगा switching और protection के लिए modular के circuit breaker का इस्तेमाल किया गया है transformer की secondary से जो low tension output आएगा उसे lt distribution box तक जोडने के लिए हमें 3 and half core की अलग-अलग transformer के लिए 35 mm से 195 mm की aluminium PVC insulated cables की ज़रत हो सकती है transformer के tank दूसरे component के non current carrying metallic supports की earthing करनी होगी transformer का neutral भी अर्थ होगा और एक तीसरे earth point से हम lightning arrester की earthing करेंगे तो हमें 3 road या pipe type earthing के sets बनाने होंगे क्योंकि line terminate हुई है एक तरफ longitudinal stresses pole structure पे उसे balance करने के लिए हम ये दो stay arrangements भी minimum इस्तेमाल करेंगे pole mounted substation का जो सबसे critical component है transformer जो typical topical climate की conditions है moderate hot और humid उन applications में outdoor services के लिए suitable होना चाहिए और जहां rust और fungus की growth हो जकती है वहां भी ये safe और long life maintain करें इस तरह का enclosure और accessories काम इस्तेमाल करेंगे transformer अपनी full load rating capacity को continuously supply करने के लिए capable होने चाहिए और जब वो full load पे लगाता और continuous काम कर रहा है तो भी उसका temperature rise safe limits के अंदर रहना चाहिए आज हम जिस pole mounted substations को design कर रहे हैं उसमें transformer की capacity 100 kv है जो rated 11 kv के supply पे system में 10% तक अगर variation भी हो तो 12 kv तक की peak voltage को san कर सकता हो इसकी lt side की rated voltage line to line 433 volt है और line to neutral ये 250 volt होगी हम apparent power में root 3 line voltage का division करके line current निकाल सकते हैं जो high voltage line के लिए 5.25 ampere है और low voltage के लिए 133.33 ampere हो गया है अगर हमारे transformer की power rating बदलती है तो ये current rating में variations आ जाएंगे और current को calculate करने के लिए हमें apparent power में root 3 times line voltage जो rated है उसका division करना होगा ये 3 phase 50 hertz supply के लिए है primary side में ये जो bussings अंदर winding को connect करेगी उस winding का connection delta है और lt side यहां दूसरी तरफ 4 bussings दी वही है जो हमें 3 phase 4 wire star connection के साथ output देगा इसका vector diagram ht में delta lt में small y star बता रहा है एक one one group का है जिसमें lt का जो हमारा secondary output है वो ht की phase voltage से positive 30 degree lead कर रहा है distribution transformer में voltage regulation के problem जादा ना रहे इसलिए हम इन में percentage impedance कम रखते हैं डिजाइन के दुरान तो 75 degree पे इस design का percentage reactance 4.5% बना चाहिए हमारा ये transformer oil में immersed है और बहर air के natural circulation से इसमें cooling हो रही है तो ये cooling को हम on an cooling कहेंगे cooling को effective बनाने के लिए tank के surface पे radiator और fins लगा दी जाती है ताकि हमारा heat dissipation का surface area improve होकर अंदर के losses का dissipation बहतर तरीके से हो सके और temperature rise को control किया जा सके distribution transformer को अगर वो बहुत जादा power rating का है 500 के विए तो प्लिंथ पर लगाएंगे अन्य था दो या चार पोल या सिंगल पोल के structure पर अगर रखेंगे तो इसकी ground level से height minimum 8 feet 2440 mm रखनी है जो हमारी distribution transformer की HV और LV साइड में जो busics हैं वहाँ पर जो connections हैं वो by metallic connector होने चाहिए ताकि हम बाहर चाहे albumium के connection करें चाहे copper की cables के connection करें हमारी connections की life अच्छी रहे जो हमारे terminal connection transformer की mounting में बाहर निकलते हैं उनकी HT साइड मे line to line clearance 255 mm और line to neutral या earth clearance 140 mm रहनी चाहिए वहीं LV साइड में line to line clearance हमें cable 75 mm maintain करनी है और line और earth के बीच में ये clearance 40 mm minimum रहनी चाहिए transformer की HV और LV के जो terminals हैं HV के terminals पर हम one तीनों phase के UVW notation यूज़ करते हैं वही LV में हम दो second terminal और तीनों phase के UVW लगाएंगे और एक हमारा terminal four wire supply है neutral का भी होगा LT में तो LT के terminal को हम 2 से और HV के terminal को हम one से indicate करेंगे और transformer के उपर एक name plate में एक diagram बनाया हुआ होगा जिनमें इन terminals की physical locations transformer की body में किस तरह की है उसे बिलकुल सही तरीके से indicate किया हुआ होगा pole mounted sub station की double pole structure पे दोनों pole पे हम 50 mm by 50 mm, 5 mm thickness की ये जो L section है लगबग 80 mm लंबी दोनों pole पे लगा के इसके उपर एक C channel पिछे 13 mm by 50 mm dimension और 6 mm मोटाई की पूरी 2800 mm length पे लगा देंगे और इस C channel के structure के उपर हम 11 kv का 200 amp का triple pole gang operated outdoor type का जो single through switch है यहां हम double brake switch का arrangement कर रहे हैं आजकल commercially single brake air brake switches का भी इस्तेमाल बहुत जादा हो रहा है जो triple pole manual operated gang air brake switch है उसका ये MS channel है तीनो pole assemblies के लिए यहां connecting pipe guide और link work एक vertical operating road और operating handle से connected है हम contacts को post insulator पे mount करते हैं और यहां brass के fixed और moving contacts हैं contact के साथ arking homes और handle की own closed और off open positions के लिए locking arrangements हैं हमारे triple pole air brake switch है यहां horizontal mounting दिखाई वी है यह horizontal और vertical दोनों तरह के mounting के लिए suitable होते हैं और इस तरह से design के वे होते हैं कि एक smooth मजबूत triple free operation लंबे जीवन काल के लिए हमें दे सकें और यह connecting links हैं वो इस तरह से design की वी हैं कि तीनों पॉल के connections हैं वो simultaneously open या close एकी handle के operation से होंगे triple pole manual operated air brake gang switch का यह जो horizontal mounting का जो base है वो एक robust rolled mild steel channel है जिसकी यह dimension 75 mm यह dimension 40 mm है और ठिकने 6 mm है इन rotating parts में housing के साथ bearing का support है जो कम efforts के साथ smooth long life operations देगा जो contact blade है और fixed or moving contacts positions हैं वो कोपर alloy gun metal की बनी वी हैं और इनके उपर silver की electroplating की वी है ताकि contact resistance कम हो temperature rise की problems ना हो हम इस two brake switch को तीन porcelain के brown glazed pin insulator के उपर place करते हैं यह जो connections हम HT line के लिए करेंगे वो by metallic parallel group clamps है switch के साथ हमने यहां parking horns का भी arrangement किया हुआ है ताकि breaking के समय transformer का जो magnetizing in rush current है उसकी sparking असानी से quinch की जा सके ऐसे air brake switch continuously बिना गरम हुए 200 ampere और जादा current rating में 400 ampere तक का current कैरी कर सकते हैं और किसी short circuit fault के दोरान 3 second तक यह 6.6 kilo ampere current पी कैरी कर सकते हैं तीनों pole की moving contact की assembly को जोडने वाला यह tandem phase coupler pipe या spindle road है वो 32 mm diameter और 1905 mm length की है जो vertical operating road है mechanically इसके साथ linked इसकी inner diameter 25 mm और outer diameter वही 32 mm है और इसकी length vertically 5.5 meter है और हम ground से लगबग 1 meter height पे इस vertical road के साथ operating handle connect करते हैं और इस handle के movement के साथ जब contact close या open होंगे तो locking arrangements भी हैं हम gang operated air brake switch का यह operating handle और non-conductive जो metallic base supports हैं इन सब की effective earthing safety के लिए करते हैं pole mounted substation पे हम short circuit और over current protection के लिए horn gap type fuse assembly है उसे 2.7 mm by 40 mm dimensions की और 6 mm मोटाई की C channels जो 2800 mm लंबी हैं उन पर horn gap assembly को mount करते हैं और यह C channel को mount करने के लिए हम 1.8 meter लंबी 50 mm by 50 mm और 5 mm मोटाई की angles का इस्तेमाल दोनों pole पे करते हैं और इस angle structure को support करने के लिए 35 mm by 35 mm की 800 और 1800 length की angle supports का इस्तेमाल किया गया है जैसा की यहां side view में या इस construction diagram में हम समझ सकते हैं HT line की series में यह जो 200 mm चोड़ाई में horn gap के साथ fuse की जो हमारी assembly है उसका insulator एक solid core type brown glazing का 11 kv का porcelain pin insulator है इन pin insulator को हम mild steel के channel जिसकी dimension 35 mm by 40 mm है और मुटाई 6 mm है उस पर fix कर देते हैं जो horn gap type fuse unit है उसे यहां horizontal mounting के साथ इखा रहे हैं इसे vertically भी mount किया जा सकता है fuse unit में हम 8 mm diameter के दो GI horn gap का इस्तेमाल करते हैं जो fuse के blow के दोरान R को quench करने का काम करेंगे ओल structure के top पे एक 50 mm by 50 mm की angle 6 mm मुटाई की लगबग एक मीटर लंबी पे हम एक C channel 44 by 40 mm dimension और 6 mm मुटाई का पूरा 2800 mm length का इस्तेमाल करेंगे और उस पे तीन अलग अलग लाइनों के lightning arrester को place कर देंगे जो lightning arrester है उसका एक end line से और दूसरा grounding या अर्थिंग से किया हुआ होता है ये एक non-linear resistance के बांती वैबार करता है normal line voltage पे high resistance होने के करण इसके through leakage current का flow negligible होगा लेकिन अगर कोई lightning या over voltage का transient travel करता हुआ हमारे pole mounted substation के structure पर आएगा तो इस non-linear resistance का कम होने से lightning over voltage surge की energy ground में lightning arrester के through discharge हो जाएगी हम जो lightning arrester 11 के भी pole mounted substation पर इस्तेमाल करते हैं maximum continuous operating voltage phase 2 ground 7.5 kV होती है द्यान रहे line voltage इससे root 3 times जादा होगी ये जो हमारा standard impulse wave है 8 microsecond के rise और 20 microsecond के fall time की उसके 5 kA current को भी discharge कर सकता है जब हम lightning arrester की earthing करते हैं तो एक separate earth electrode lightning arrester के लिए इस्तेमाल करते हैं और इसकी earthing को किसी भी दूसरे ground structure या transformer के neutral के साथ loop in नहीं करते हैं transformer की step down action से line to line 415 volt की LTE supply यहां 4 wire 3 line के और एक neutral के connection के तोर पे bussing से available हो जाती है और हम इन bussing से एक 3.5 core PVC insulated 1.1 kV voltage rating की aluminium cable का connections करते हैं और इसका जो cross section area है aluminium cable का वो हमारी transformer की power rating के according होता है हमारे 100 kV transformer की LTE side का current 133.33 ampire है तो ऐसे current के लिए हम 95 square mm या 120 square mm की aluminium cable 3.5 core तीनों line के लिए पूरा conductor size और जो neutral है उसका conductor size अगर line 120 square mm की है तो neutral का size half 60 square mm होगा और इस cable से connections कर देंगे हम LTE metering panel का जहां current transformer CT के साथ reduce current को हम एक multifunction energy meter में देंगे जो voltage, line currents, real, reactive, apparent power की continuous record maintain करेगा और इसी LTE panel में हम control और protection के लिए switch fuse unit या modular के circuit breaker का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये meeting panel से हमारा output LTE distribution box में जाकर जो हमारी location पे LTE loads है single phase load line और neutral के बीच में और three phase load तीनों line के साथ हम connect कर सकते हैं pole mounted substation का जो pole structure है वो एक terminal dead end positions पर आ गया था तो एक तरफा line का porcelain के brown glazing के tongue और pelvis type disc insulator और associate hardware का इस्तेमाल करेंगे ऐसे disc insulator line में tensile strength 45 किलो न्यूटन भी हो तो उसे withstand कर सकते हैं disc की diameter 255 mm और length 145 mm है और conductor और hardware support के बीच में creepage distance काफी अच्छा 290 mm है ऐसे disc insulator की wet condition में flash over voltage 40 किलो वोल्ट है और puncture withstand voltage 105 किलो वोल्ट है जैसे हमने बताया pole mounted substation एक dead end terminal पर आ गया है और एक तरफा line में जो longitudinal stresses हैं उन्हें balance करने के लिए हमें दो guy supports का इस्तेमाल दोनों pole पे एक एक line के opposite directions में करना होगा और जो high tension का जो stay guy arrangement है उसमें हम stay wire को turn buckle के साथ यहां turn buckle को pole clamp के साथ attach कर देंगे और जो GI wire है हमारा 3.15 mm diameter के 7 strands वो यहां egg insulator में आ जाएगा और इसे हम thimble लगाकर GI wire को egg insulator के साथ दोनों तरफ connect कर देंगे जो turn buckle है उसकी diameter 16 mm और length 450 mm है और जो हमारा egg insulator से GI wire है वो anchoring के लिए एक anchor road से connect होगा जो 16 mm diameter और 1800 mm length की होगी जिसे हम एक anchor plate जो mild steel की 200 या 300 mm by 300 mm और 6 mm thickness की होगी हम इन दिनों reinforcement concrete की 400 mm by 400 mm की area की 75 mm thickness की plates का भी anchor plate के तोर पे इस्तेमाल करते हैं उमीद है इस informative video से pole mounted sub stations में edge configuration बनाने के लिए हमें जो structural items में pole support के साथ angle और channel skin specification और quantity की अलग अप्लिकेशन के लिए चाहिए और दूसरे important components हमारे क्या details रखते हैं क्या quantity रखते हैं वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा हमारी इसी playlist की दूसरी video से आपकी subject understanding और improve होगी आप अच्छा पढ़ें तरक्की करें have nice time फिर मिलते हैं एक नई informative video के साथ